साडी भारते नारी का मुख्य परिधान है और जब भारते नारी साडी पहंटी है तो उसकी खुबसूरती में चार चान लग जाते हैं वहीं बॉलिवुड में भी कई आक्टरस हैं जो साड़ी पहनने का बहुत शौक रखती हैं लेकिन बॉलिवुड में कुछ आक्टर्स भी हैं जिने साड़ी शौक में नहीं बलकि अपने काम की वज़े से अपनी कमर पर बांधनी पड़ी तो कौन थे वो आक्टर्स जिन्होंने ओन स्क्रीन पहनी साडी आई आपको बताते हैं अक्षे कुमार हाली में अक्षे कुमार की फिल्म लक्ष्मी बॉम का ट्रेलर रिलीस हुआ है इस फिल्म में अक्षे चुकि एक ट्रांस जेंडर का भी रोल निभा रहे हैं तो इस फिल्म में उन्होंने साडी पहनी है और इस लुक में वो बेहत दंदार लग रहे हैं अमिताब बच्चन अमिताब बच्चन सौंग मेरे अंगने में के दौरान महिलाओ के कई अफ्तार में दिखे थे अमिताब ने लहेंगे के अलावा सफेद रंगी साडी भी पहनी थी उन्होंने ऐसा इस गाने में फन और कॉमेडी का डोस डालने के लिए किया था लावार इस नाम की ये फिल्म सूपर हिट साबित हुई थी और फैंस के बीच भी ये गाना काफी पॉप्लर हुआ था गोविंदा नब्बे के दशक में बॉलवर आक्टर गोविंदा का दबदबा था और वो अपने हर किरदार में लोगों को हसा देते थे फिल्म आंटी नब्बो वन के कई हिस्सों में गोविंदा साडी में ही नजर आए थे और इस कमेडी फिल्म में महिला के किरदार निभाने वाले गोविंदा की आक्टिंगी भी खूपतारी फूई थी कमल हसन फिल्म चाठी 420 में कमल हसन की भूमिका को फैंक से काफी प्यार दिया था इस फिल्म में कमल ने महराश्र की एक महिला का किरदार निभाया था कमल इस पूरी फिल्में साडी में ही देखे थे और वो आक्शन से लेकर कमेडी सीन्स को साडी में ही करते दिखे थे आईशमान खुराना आईशमान खुराना अपनी फिल्मों में काफी दिल्चस्प कारेक्टर्स के लिए जाने जाते हैं वो कुछ समय पहले फिल्म ब्रीम गल में एक ऐसे शक्स की रोल में दिखे थे जो महिलाओं की आवास में बात कर सकता है और उसे कॉल सेंटर में नौकरी मिल जाती है और इसी फिल्म में वो काफी स्टाइलिश अंदाज में अपनी स्टाडी अफ्कार में भी दिखे थे श्रेयस कलपडे फिल्म पेइंग गेस में श्रेयस कलपडे शिफॉन स्टाडी में नजर आये थे और अपने इस अंदार से उन्होंने फ्रांस का दिल जीत लिया था भाई तो ये हैं बॉलिवूड के वो आक्टर्स जिन्होंने फिल्मों के खातिर साड़ी पहनने से भी कोई अतरास नहीं किया